इस Video में हम बात करने वाले हैं थ्री फेज इंडक्शन मोटर के बारे में। थ्री फेज इंडक्शन मोटर क्या होती है, थ्री फेज इंडक्शन मोटर में कौन कौन से मुख्य पार्ट होते हैं और जो हमारी ये थ्री फेज इंडक्शन मोटर होती है इसके जो मेन टाइप्स होते हैं वो कौन कौन से होते हैं, ये सब भी हम इस Video में जानने वाले हैं। थ्री फेज इंडक्शन मोटर एक थ्री फेज सप्लाई से चलने वाली इलेक्ट्रिक मशीन होती है। मोटर एक इलेक्ट्रिकल मशीन ही होती है जो इनपुट में दी जाने वाली इलेक्ट्रिकल एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में बदल के आउटपुट देती है। थ्री फेज इंडक्शन मोटर साधारण एसी मोटर ही होती है। ज्यादातर इंडस्ट्री में थ्री फेज इंडक्शन मोटर का उपयोग ड्राइव के लिए किया जाता है। छोटे बड़े सभी तरह के उद्योगों में थ्री फेज इंडक्शन मोटर का इतनी ज्यादा मात्रा में उपयोग होने के कुछ कारण है जो कि हम अभी आपको बताने वाले हैं। तो सबसे पहले जो है, जो बाकी की हमारी मोटरें हैं उनके मुकाबले थ्री फेज इंडक्शन की मोटर की कीमत बहुत ही कम होती है। थ्री फेज इंडक्शन मोटर सस्ती होने के साथ साथ बहुत ही एफिशिएंट भी होती है, यानी इसकी एफिशिएंसी भी बहुत ज्यादा होती है। थ्री फेज इंडक्शन मोटर का जो स्टार्टिंग टॉर्क होता है वो बहुत ही ज्यादा होता है और थ्री फेज इंडक्शन मोटर की जो स्पीड होती है वो हम आसानी से और सही तरह से रेगुलेट कर सकते हैं। थ्री फेज इंडक्शन मोटर को जब इलेक्ट्रिकल सप्लाई दी जाती है तो मोटर के अंदर एक तरह का मैग्नेट बनता है और इस मैग्नेट बनने की जो प्रक्रिया है उसको ही म्यूचुअल इंडक्शन बोला जाता है। और म्यूचुअल इंडक्शन बनने पे जब रोटर घूमता है तो हमें मैकेनिकल एनर्जी मिलती है जिसको हम टॉर्क भी कहते हैं। अब एक बार देख लेते हैं जो थ्री फेज इंडक्शन मोटर की कंस्ट्रक्शन है वो कैसी होती है। तो जो थ्री फेज इंडक्शन मोटर होती है उसमें दो मुख्य पार्ट होते हैं, जो कि एक होता है स्टेटर और एक होता है रोटर। पहले बात करते हैं स्टेटर की। जैसा कि अभी हमने बताया था मोटर में रोटर घूमने वाला जबकि स्टेटर स्टैटिक यानी स्थिर रहने वाला पार्ट होता है। अब स्टेटर जिसमें वाइंडिंग भी की जाती है, इसमें एडी करंट लॉस को कम करने के लिए इसमें उपयोग होने वाली लेमिनेशन को बहुत ही हाई क्वालिटी वाले स्टील मिश्र धातु से बनाया जाता है। अब लेमिनेशन से यहाँ पे मतलब हो गया, यहाँ पे धातु की बहुत पतली पतली जो पत्तियां हैं वो तैयार करके ये पूरा स्टेटर बनाया जाता है और उन पतली पत्तियों को ही लेमिनेशन बोला जाता है। अब स्टील मिश्र धातु से तैयार किए गए लेमिनेशन को स्टेटर के अंदर वाले भाग में सेट किया जाता है। इसके बाद स्टेटर की जो वाइंडिंग की कोइल होती है उसके तारों को इन लेमिनेशन पे सही से सेट किया जाता है। इस तरह से स्टेटर में कोइल के अलग अलग सेट लगाने के बाद उनको आपस में जोड़ के हमारे सामने एक थ्री फेज की वाइंडिंग तैयार हो जाती है। अब बात करते हैं इसके रोटर के बारे में। जिस तरह से स्टेटर को हाई क्वालिटी स्टील से बनाया जाता है उसी प्रकार से रोटर को भी हाई क्वालिटी स्टील से ही बनाया जाता है और रोटर बनाने में भी स्टेटर की तरह ही लेमिनेशन का इस्तेमाल किया जाता है। अब इस रोटर के अंदर एक शाफ्ट भी डाली जाती है। इस रोटर में भी जो इसका ऊपरी भाग होता है इसमें कुछ खांचे बनाए जाते हैं। रोटर पे वाइंडिंग करनी हो तो इन खांचों में कोयल को हम डाल सकते हैं। इस तरह से रोटर में शाफ्ट डालने के बाद जब रोटर कंप्लीट हो जाता है तो रोटर को दो भागों में बांट सकते हैं।
इनमें एक तो जहाँ पे हम ड्राइव यानी लोड जोड़ते हैं वो जिसको ड्राइव एंड बोला जाता है, और दूसरी तरफ रोटर पे एक फैन लगाया जाता है जिसे नॉन ड्राइव एंड कहा जाता है। अब आपके मन में सवाल आया होगा कि मोटर में हम फैन क्यों लगाते हैं। अब मोटर में जो फैन दिया जाता है उसका काम मोटर को ठंडा रखना होता है। मोटर का जो बाहरी फ्रेम होता है उसमें छोटे छोटे फिन्स दिए जाते हैं जो कि नलियों जैसे दिखते हैं। इनको फ्रेम स्लॉट भी कहा जाता है। ये कूलिंग फैन इनके अंदर हवा भेजता है जिससे मोटर गर्म होने से बच जाती है, क्योंकि जब मोटर चलती है तो मोटर की वाइंडिंग में भी करंट फ्लो करता है और वाइंडिंग में करंट फ्लो करने के कारण ईएमएफ जनरेट होता है। उसके कारण हमारी मोटर के कोर में कुछ एडी करंट लॉस होते हैं जिनके कारण हमारी मोटर गर्म हो जाती है और इस गर्मी को दूर करने के लिए ही मोटर में फैन दिया जाता है। अब हम बात करते हैं जो थ्री फेज इंडक्शन मोटर होती है उसके मुख्य टाइप कौन कौन से होते हैं। तो थ्री फेज इंडक्शन मोटर के जो मुख्य टाइप होते हैं दो प्रकार से होते हैं और इन दोनों को इनके रोटर के हिसाब से अलग अलग बांटा गया है। एक होता है हमारा स्क्रिल केज इंडक्शन मोटर और दूसरा होता है स्लिप रिंग इंडक्शन मोटर, जिसको फेज वाउंड मोटर भी बोला जाता है। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं स्क्रिल केज इंडक्शन मोटर के बारे में। स्क्रिल केज इंडक्शन मोटर के रोटर में एक बेलनाकार लेमिनेशन कोर दी जाती है जिसमें कुछ स्लॉट बनाए गए होते हैं जो कि एक दूसरे के समानांतर यानी पैरेलल होते हैं। इन सभी स्लॉट में एल्यूमिनियम या फिर कॉपर की छड़ को डाला जाता है। इस तरह से लगाने के बाद एल्यूमिनियम या कॉपर की सभी छड़ों के जो किनारे हैं इनको एक धातु की रिंग से आपस में जोड़ दिया जाता है। इस तरह जोड़ने के कारण ये एक गिलहरी के पिंजरे जैसा दिखता है, इसीलिए इसको स्क्रिल केज रोटर कहा जाता है। स्क्रिल केज इंडक्शन मोटर सबसे ज्यादा उपयोग की जाने वाली मोटरों में से एक है। इसकी वर्किंग बहुत ही साधारण होती है। इसके अलावा इसकी सबसे मुख्य बात यह है कि इसकी मेंटेनेंस बहुत ही कम करने की जरूरत होती है। लेकिन स्क्विरल केज इंडक्शन मोटर की एक कमी ये है कि इसका उपयोग हम सिर्फ ऐसी जगह पे कर सकते हैं जहां पे हमें स्टार्टिंग टॉर्क बहुत कम चाहिए होता है, या फिर हम यूं कह सकते हैं हमें जहां हाई स्टार्टिंग टॉर्क की जरूरत होती है वहां पे हम स्क्विरल केज इंडक्शन मोटर का इस्तेमाल नहीं कर सकते। अब चलते हैं अपनी दूसरी मोटर यानी स्लिप रिंग इंडक्शन मोटर या फिर फेज वाउंड मोटर के ऊपर। स्लिप रिंग इंडक्शन मोटर जिसको फेज वाउंड रोटर वाली मोटर भी कहा जाता है, इसको कास्ट आयरन और हाई क्वालिटी के सिलिकॉन मिश्र धातु से बनाया जाता है, जिसके ऊपर वाले हिस्से में एक दूसरे के समानांतर स्लॉट बनाए जाते हैं और फिर इन स्लॉट के अंदर कॉपर या फिर एल्यूमिनियम के तार को कोयल का रूप देके डाला जाता है। बाद में इन कोयल को आपस में जोड़ के एक थ्री फेज की वाइंडिंग बनाई जाती है और स्लिप रिंग मोटर की जो वाइंडिंग होती है उसको हमेशा स्टार में कनेक्ट किया जाता है। अब स्टार कनेक्शन में जोड़े गए वाइंडिंग के इन सिरों को हम रोटर पे दिए गए स्लिप रिंग के साथ जोड़ते हैं। इसके बाद तीनों टर्मिनल को अलग अलग वेरिएबल रजिस्टर के साथ जोड़ा जाता है। ये सभी वेरिएबल रजिस्टर भी स्टार कनेक्शन में जुड़े होते हैं। अब इन वेरिएबल रेजिस्टेंस की वैल्यू को बदल के हम बड़ी आसानी के साथ मोटर की स्पीड को कंट्रोल कर सकते हैं।
अब आपको थ्री फेज इंडक्शन मोटर का जो वर्किंग प्रिंसिपल है उसके बारे में बताते हैं। सभी तरह की जो इंडक्शन मोटर होती है उनका वर्किंग प्रिंसिपल एक ही होता है, जो कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन के ऊपर आधारित होता है। थ्री फेज इंडक्शन मोटर को जब थ्री फेज की एसी, अब इंडक्शन मोटर को जब एसी सप्लाई दी जाती है तो मोटर में भी एसी करंट फ्लो करने लगता है। अब इलेक्ट्रिकल सप्लाई के मैग्नेट इफेक्ट के कारण मोटर के स्टेटर में मैग्नेटिक फ्लक्स बनता है। एसी करंट फ्लो करने के कारण जो मैग्नेटिक फ्लक्स पैदा होता है वो भी अल्टरनेटिंग ही होता है। जब ये मैग्नेटिक फ्लक्स मोटर में लगे रोटर की कोइल द्वारा कट किया जाता है तो फैराडे के इलेक्ट्रोमैग्नेटिक प्रिंसिपल के अनुसार ईएमएफ इंड्यूस्ड होता है। अब जैसे पहले बताया था कि रोटर में एल्यूमिनियम या कॉपर की छड़ को डाल के उनके जो सिरे हैं उनको शॉर्ट किया जाता है, तो इसीलिए इसमें इंड्यूस्ड हुए ईएमएफ के कारण रोटर में भी एक तरह की इलेक्ट्रिकल सप्लाई का फ्लो होने लगता है। अब इसके कारण रोटर में भी मैग्नेटिक इफेक्ट पैदा हो जाता है। इसके बाद जब रोटर में पैदा हुए मैग्नेटिक फ्लक्स मोटर के बने स्टेटर में फ्लक्स के साथ इंटरेक्ट करता है तो ये फ्लक्स खुद को एक ऐसी जगह में शिफ्ट करने की कोशिश करता है जहां पे मैग्नेटिक फ्लक्स नहीं हो, और ऐसे में स्टेटर तो एक जगह फिक्स है तो सारा का सारा जो प्रभाव है वो रोटर के ऊपर आता है, जिसके कारण रोटर घूमने लग जाता है। मोटर में रोटर के लगातार घूमने के कारण स्टेटर में मैग्नेटिक फील्ड हमेशा बनी रहती है। अब मोटर के स्टेटर और रोटर में पैदा हुए मैग्नेटिक फ्लक्स के इंटरेक्शन को आर्मेचर रिएक्शन कहा जाता है। तो उम्मीद है थ्री फेज इंडक्शन मोटर के बारे में ये बेसिक जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर आप इसके ऊपर डिटेल में वीडियो चाहते हैं तो आप हमें नीचे कमेंट में भी बता सकते हैं। इसके अलावा अगर आप मोटर को स्टार्ट करने के लिए अलग अलग स्टार्टर के बारे में जानकारी चाहते हैं तो आप हमारी राइट वाली वीडियो देख सकते हैं। और अगर आप सिंगल फेस मोटर के लिए कैपेसिटर की कैलकुलेशन कैसे कर सकते हैं तो इसके लिए आप हमारी लेफ्ट वाली वीडियो देख सकते हैं।